नमस्कार दोस्तों, मैं राज नरवरे आपके अपने YouTube channel RK coaching classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम लोग मैथ्स का पार्ट 2 देखने वाले हैं। इसमें हम लोग MP constable के प्रीवियस ईयर के पेपर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो जो पहला पेपर 29 अगस्त को जो हुआ था, 19 अगस्त को जो सबसे पहला पेपर हुआ था, इसका पहला पार्ट अपलोड हो चुका है। 3 पार्ट में जो है हम एक पेपर को डिस्कस करने वाले हैं। 40 दिन का आपका क्रैश कोर्स का मतलब यहाँ पर यह है कि 40 दिन में हम इतना कवर कर लेंगे जितना आपके एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो बस आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, हर एक क्वेश्चन को हम बहुत अच्छे से यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। 10 क्वेश्चन लिए हैं और 10 क्वेश्चन यहाँ पर आज कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, सभी 10 ही क्वेश्चन को बहुत अच्छे से जो है यहाँ पर हम लोग आज कंप्लीट करने वाले हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर आप क्वेश्चन नंबर पर ध्यान मत दीजिएगा, क्योंकि मैंने जो है क्वेश्चन जो है डायरेक्ट एग्जाम से ही, एग्जाम के पेपर से ही ले लिए हैं, एडिट नहीं किया है। तो यहाँ पर आप लोग क्वेश्चन नंबर पर ध्यान मत दीजिएगा, बाकी आपको सिर्फ क्वेश्चन समझने की जरूरत है। ठीक है, देखिए पहला क्वेश्चन है कि 90 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही ट्रेन को 75 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को पार करने में 8 सेकंड लगते हैं। ट्रेन की लंबाई आपको यहाँ पर बतानी है। किसकी लंबाई? ट्रेन की लंबाई बतानी है। देखिए क्वेश्चन को पहले समझना है। ट्रेन की अगर बात करते हैं, जब भी हम कहीं प्लेटफॉर्म, सबसे पहले तो एक फॉर्मूला आप लोग याद रखिएगा। चाल की अगर बात करें, स्पीड की बात करें, तो चाल बराबरी से होता है दूरी यानी कि डिस्टेंस अपॉन टाइम, टी यानी कि टाइम, है ना। ये फॉर्मूला आपको हमेशा याद रखना है। क्या है? चाल स्पीड बराबरी से दूरी बटे समय, है ना। ये फॉर्मूला आपको हमेशा याद रखना है, चाल बराबरी से दूरी बटे समय। इस फॉर्मूले को हमेशा जो है याद रखना है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन की कि क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है। 90 किलोमीटर की चाल। देखिए आपको स्पीड दी हुई है कितनी, 90 किलोमीटर पर आवर दी हुई है। ठीक है, आपको प्लेटफॉर्म की लंबाई दी हुई है। किसकी? प्लेटफॉर्म की लंबाई, लेंथ जो है प्लेटफॉर्म की लेंथ कितनी दी हुई है, 75 मीटर की दी हुई है। कितनी दी हुई है? 75 मीटर दी हुई है। टाइम जो है 8 सेकंड दिया हुआ है। कितना दिया हुआ है? 8 सेकंड दिया हुआ है। लंबाई आपको निकालनी है किसकी? ट्रेन की लंबाई जो है आपको यहाँ पर फाइंड करनी है। इतना डाटा आप लोग पहले नोट कर लीजिए। ठीक है, कॉपी में नोट कर लीजिए, क्योंकि स्पेस कम है, मैं यहाँ पर जो है इसे रफ कर दूंगा। ओके, चलिए अब बात करते हैं हमें किसकी लंबाई निकालनी है, ट्रेन की लंबाई निकालनी है। तो हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया, स्पीड जो होता है, स्पीड कितनी दी हुई है, 90 किलोमीटर। देखिए एक चीज यहाँ पर और एक बात याद रखिएगा, क्या, जब भी आप क्वेश्चन को सॉल्व करो यूनिट एक होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पर मीटर लिखा हुआ है, यहाँ पर किलोमीटर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आप कंफ्यूज ना होएं। जब भी अगर किलोमीटर मीटर अगर दिया हो तो क्या करें, छोटी यूनिट में इसे कन्वर्ट कर ले, मतलब इस किलोमीटर वाले को यहाँ मीटर में हम लोग कन्वर्ट कर लेंगे। तो सबसे पहले किलोमीटर वाले को मीटर में हम लोग कन्वर्ट करेंगे, ये हमारी पहली प्रोसेस होनी चाहिए। क्या करेंगे हम, 90 पर आवर है, इसको मीटर प्रति सेकंड में चेंज करना है। तो क्या करेंगे, मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए 5/18 से क्या करेंगे, गुना करेंगे। क्या करेंगे, मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए 5/18 से गुना करेंगे। 18 से 90 कितनी बार कट जाएगा, 5 बार, तो यहाँ पर बचेगा 5 इंटू 5 इक्वल कितना हो जाएगा, 25। और ये 25 किस में आ जाएगा, मीटर प्रति सेकंड में। अब देखो यहाँ भी मीटर आ गया, यहाँ भी मीटर आ गया, हमारी दोनों यूनिट क्या हो गई, सेम हो गई, सेम हो गई यूनिट। चलिए तो अब 90 को भूल जाइए, अब आपकी स्पीड कितनी होगी, 25 मीटर प्रति सेकेंड। यहां तक नोट कर लीजिए। 90 को हमने चेंज कर लिया मीटर प्रति सेकेंड में, 90 को मीटर प्रति सेकेंड में हमने चेंज किया तो कितना आ गया, 25 मीटर प्रति सेकेंड। अब ये आपकी स्पीड होगी, इसी को लेकर हमें चलना है, ठीक है। यहां तक आप लोग नोट कर लीजिए, इसी को लेकर चलना है हमें। तो देखिए यहां पर देखिए, अब क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। डिस्टेंस हमें दे दी, स्पीड चाल हमारे पास कितनी हो गई, 25, अभी हमने फाइंड की थी, इक्वल डिस्टेंस कितनी हो गई, 75, किसकी, प्लेटफॉर्म की, प्लस और एक डिस्टेंस जुड़ेगी इसमें, किसकी, ट्रेन की। हमें पता है क्या, नहीं पता, हमने उसे क्या मान लिया, एक्स मान लिया। ट्रेन की लंबाई कितनी मान ली हमने, एक्स मान ली है, ठीक है। चलिए 75 मीटर किसकी लंबाई है, प्लेटफॉर्म की लंबाई है। अब देखिए टाइम कितना दिया हुआ है, 8 सेकंड। इतना तो आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं। क्या हुआ, हमने क्या लिखा, चाल लिख दिया, चाल बराबरी से दूरी कितनी है, 75 प्लस एक्स डिवाइड बाई 8। 75 plus x क्यों ली, कि जब भी ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को, ये मान लो ये प्लेटफॉर्म है, ये आपकी ट्रेन है, ये आपकी ट्रेन है, ये प्लेटफॉर्म है, ये ट्रेन है, तो ट्रेन को कितना समय लगेगा, कितनी दूरी तय करेगी। एक तो पहले ये प्लेटफॉर्म की दूरी, अब मान लो यहाँ पर ट्रेन है तो ये ट्रेन का इंजन अगर सामने चला गया तो ट्रेन क्रॉस हो गई क्या, अभी नहीं हुई, क्योंकि ट्रेन का ये भाग अभी इधर पीछे प्लेटफॉर्म के कवर में है। लेकिन जब ये क्या होगा कि ट्रेन हमारी यहाँ से क्रॉस होके यहाँ तक चली गई, इसका मतलब उसने ट्रेन की लंबाई भी कवर कर ली और प्लेटफॉर्म की लंबाई भी यहाँ पर क्या कर ली, कवर कर ली। तो इन दोनों को कवर करने में जितना टाइम लगेगा, जितनी दूरी वो तय करेगी, तो उसमें कितनी दूरी तय करेगी, उसमें दूरी तय करेगी एक तो प्लेटफॉर्म की लंबाई भी और खुद की लंबाई भी, ठीक है। इतना आपको समझ आ गया होगा। अब क्या करेंगे, इसका इधर तिर्यक गुना कर देंगे, इसका क्या करेंगे, यहाँ पर तिर्यक गुना कर देंगे, तो 25 इंटू 8, 25 इंटू 8 कर देंगे, इक्वल 75 प्लस एक्स हो जाएगा, ठीक है। 25 8 कितना होता है, 200 होता है, गुना करके आप देख लीजिए, इक्वल कितना हो जाएगा, 75 प्लस एक्स हो जाएगा। अब ये 75 इधर आएगा क्योंकि x वाली x का मान, x की वैल्यू हमें निकालनी है, किसकी लंबाई है, x हमने ट्रेन की लंबाई मान ली थी, तो x equal क्या हो जाएगा, 200 75, और जब 200 में से 75 आपका माइनस हो जाएगा तो x equal कितना बच जाएगा, x की बराबरी से 125 मीटर का आपका बच जाएगा। कितना बचेगा, x equal कितना बचेगा, 125 मीटर। अब देखिए ऑप्शन में आपका 125 मीटर फर्स्ट ऑप्शन ही आपका राइट हो जाएगा। ट्रेन की लंबाई कितनी निकल जाएगी, 125 मीटर जो है ट्रेन की लंबाई निकल जाएगी। ठीक है, ये इस तरीके से हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है। उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों को समझ आ रहा होगा। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर 23 था जो आपके एग्जाम में 23 नहीं समझ सकते, इसे सेकंड क्वेश्चन नंबर सेकंड आप कर लीजिए, है ना। क्या है कि 50 रुपए किलोग्राम वाले नमक को 80 रुपए किलोग्राम वाले नमक में किस अनुपात में मिलाया जाए कि निर्मित मिश्रण की कीमत 60 रुपए प्रति किलोग्राम हो जाए। क्या होगा, निर्मित मिश्रण की कीमत कितनी हो जाए, 60 रुपए प्रति किलोग्राम हो जाए। अब देखिए कितना आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। कैसे करेंगे हम, देखिए 50 किलोग्राम है, इसको यहाँ पर लिख दीजिए, 80 किलोग्राम है, इसको यहाँ पर लिख दीजिए। 80 किलोग्राम नहीं, 50 रुपये प्रति किलोग्राम, ये भी प्राइस है, 80 रुपये। देखिए यहाँ इस प्रोसेस को करने के लिए, इस वाली मेथड को सॉल्व करने के लिए यूनिट कंटेंट जो है सेम होना चाहिए। जैसे यहाँ रुपए, यहाँ प्राइस लिखा है, यहाँ भी प्राइस लिखा है, ये थर्ड वाला भी प्राइस लिखा है। तो 50 रुपये प्रति किलोग्राम, 80 रुपये प्रति किलोग्राम, इसको ये कर लीजिए। ये करने का मतलब देखिए यहाँ पर देखो औसत कितना है, एवरेज कितना है, 60 रुपये प्रति किलोग्राम। अब यहाँ पर एक चीज नोट करना है आपको, एक बात यहाँ पर क्या नोट करना है कि ये जो है, ये जो 60 होता है, ये इससे एक संख्या बड़ी होगी और एक संख्या क्या होगी, छोटी होगी, तभी ये मेथड आपकी यहाँ पर लग सकती है। अब देखिए 80 में से 60 गए कितना बचा, 20, 50, 60 में से 50 गए कितना बचा, 10 बचा। 80 में से 60 गए तो ये आपका यहाँ पर 20 बचा। 50 में से 60 गए, सॉरी 60 में से 50 गए कितना बचा, 10 बचा। अब यहाँ पर अनुपात देखिए आप कितना है, 20 अनुपात 10, 0 से 0 कैंसिल, तो कितना बचा, 2:1। देखिए ऑप्शन में आपका 2:1 दिख रहा होगा, ये आपका सेकेंड ऑप्शन जो है आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। आंसर सभी के नीचे दिए हुए हैं, लेकिन सॉल्व कैसा करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ, प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ कितने इजी तरीके से और कितने जल्दी जो है हम इस प्रोसेस से जो है इसे सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दी गई श्रृंखला का योग आपको ज्ञात करना है। देखिए योग तो सभी बच्चे इसे ऐड कर सकते हैं, तो इसको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप ऐड कर सकते हैं, सारे क्वेश्चन जो है इसमें आप सॉल्व कर सकते हैं। बात कर रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि एक परीक्षा में 36% विद्यार्थी अंग्रेजी में, 40% विद्यार्थी हिंदी में फेल हो गए। कितने? 36 विद्यार्थी अंग्रेजी में, 40 किस में, हिंदी में, और दोनों विषय में फेल विद्यार्थी कितने हो गए, 20%। तो पास विद्यार्थियों का प्रतिशत आपको ज्ञात करना है।
देखिए कितने अच्छे से हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। क्या मानना है आपको, देखिए कभी भी कोई भी चीज़ अगर परसेंट की बात करते हैं तो 100% आपको मानना चाहिए, है ना। अब स्कूल में कितने विद्यार्थी हैं हमें नहीं पता, स्कूल में कितने विद्यार्थी हैं हमें पता है क्या? नहीं पता। लेकिन जब परसेंट में बात होती है तो हम उसे मान लेते हैं कि भाई स्कूल में जो है 100% विद्यार्थी है। कितने हैं? 100% विद्यार्थी है, जिसमें से क्या हुआ, 36% विद्यार्थी अंग्रेजी में फेल हो गए। किस में फेल हो गए? 36% अंग्रेजी में। 40% विद्यार्थी किस में फेल हो गए? हिंदी में। टोटल मिला के कितने हो गए? 76% विद्यार्थी जो है टोटल मिला के फेल हो गए। समझ आ रहा है? ठीक है, थोड़ा ऐड करते जाना है। टोटल 100% है। 30% विद्यार्थी किसमें फेल हो गए? अंग्रेजी में फेल हो गए। 40% विद्यार्थी किसमें फेल हो गए? हिंदी में फेल हो गए। कितने हो गए टोटल? 76। टोटल कितने हो गए? 76। लेकिन उसने एक बात की है कि दोनों विषय में फेल विद्यार्थी कितने हैं? 20%। मतलब उसमें हिंदी में फेल विद्यार्थी भी उसी के अंतर्गत है और अंग्रेजी में फेल विद्यार्थी भी उसी के अंतर्गत है। अब 76 जो ये 76 है ये टोटल विद्यार्थी है हिंदी और इंग्लिश के, हिंदी और इंग्लिश दोनों के ये टोटल विद्यार्थी कितने? 76, जिसमें से 20 जो है दोनों में फेल है, मतलब इस 76 के अंतर्गत ये 20 भी है। तो हम डबल क्यों लिखें, हम इस 20 को क्या कर लेंगे, माइनस कर देंगे। इस 20% को हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, 6, और ये कितना हो जाएगा, 7 में से 2 गया कितना हो जाएगा, 56। मतलब टोटल कितने हैं, टोटल कितने हैं, 56% विद्यार्थी कैसे हैं, फेल हो चुके हैं। 56% विद्यार्थी कैसे हो चुके हैं, फेल हो चुके हैं। टोटल विद्यार्थी हमारे पास कितने हैं, 100% टोटल विद्यार्थी। देखिए एक बार और समझ लीजिएगा, क्या है कि 36 विद्यार्थी हिंदी में अंग्रेजी में फेल हो गए, 40 विद्यार्थी किसमें फेल हो गए, हिंदी में। टोटल मिला के हमने मान लिया कि भाई 76% विद्यार्थी जो है फेल हो चुके हैं। लेकिन इसमें से क्या हुआ, कुछ चीज़ें ऐसी हो गई, कुछ कॉमन विद्यार्थी ऐसे हैं जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में फेल है। तो अब इस 40% में भी वो है, 36% में भी ज़्यादा परसेंट वो बन रहा था इस 20% के कारण। तो हमने क्या किया, इस 20% को हटा दिया क्योंकि ये डबल डबल काउंटिंग हो गई थी। डबल काउंटिंग क्यों? क्योंकि वो हिंदी में भी फेल थे और इंग्लिश में भी फेल थे और दोनों में इनकी क्या कर दी थी हमने, गिनती कर ली थी, तो डबल काउंटिंग हो गई थी। इसीलिए हमने क्या किया, इस 20 को क्या कर दिया, माइनस कर दिया। तो हमारे पास टोटल फेल कितने हैं, टोटल मिला के 56% विद्यार्थी ऐसे हैं जो फेल हो चुके हैं। टोटल है हमारे पास 100, तो 56 को माइनस कर देंगे तो मतलब बचेगा कितना, 44%। तो 56% तो फेल हो गए और 44% क्या हो गए, पास हो गए। तो देखिए ये क्या पूछा है हमें, पास विद्यार्थियों का, उत्तीर्ण विद्यार्थियों का हमें प्रतिशत पूछा है, तो कितने हो गए, 44, 44% जो है पास हो गए। ठीक है, तो इस तरीके से हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पर मैं अभी समझा रहा हूँ इसीलिए टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन एक मिनट भी काफ़ी टाइम यहाँ पर नहीं लगने वाला है, 30 सेकेंड, मैक्सिमम 30 सेकेंड में जो है आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब बात करते हैं 27 नंबर के। त्रिभुज का क्षेत्रफल 150 मीटर स्क्वायर है, इसके आधार की ऊंचाई, आधार और ऊंचाई का अनुपात इतना दिया है, इसके आधार की लंबाई आपको ज्ञात करनी है। क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है 150 मीटर स्क्वायर, अनुपात कितना दिया हुआ है 3:4। आपको पता है कि त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है? त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है? त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए फॉर्मूला होता है 1/2 इंटू आधार इंटू ऊंचाई। क्या होगा? 1/2 आधार इंटू ऊंचाई। अब देखिए 1/2 आधार कितना दिया हुआ है, अनुपात में दिया है 3 और 4, तो हम इसे मान लेते हैं 3x और 4x। क्या मान लेते हैं इसे? 3x 4x। तो हम इसे मान लेंगे 3x आधार है, ऊंचाई कितनी है 4x हम ऊंचाई मान लेते हैं, इक्वल क्षेत्रफल आपका दिया हुआ है 150, यही तो दिया है आपका क्षेत्रफल, है ना। क्या करेंगे 1/2 आधार 3x मान लिया, ऊंचाई 4x मान लिया और क्षेत्रफल कितना दिया है 150, यही दिया हुआ है। जब इस 2 का इधर जाएगा तो गुना हो जाएगा 150 से, तो कितना हो जाएगा 3x। अब हम क्या करेंगे, यहाँ डायरेक्ट गुना कर लेंगे, इतना टाइम नहीं रहेगा हमारे पास। हम क्या करेंगे, यहाँ पर डायरेक्ट 3x और 4x का गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा 4 तिया 12 एक्स स्क्वायर इक्वल 4 तिया 12 एक्स स्क्वायर इक्वल, ये 2 का इस गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा 300, यही आएगा। चलिए बात करते हैं एक्स स्क्वायर इक्वल 300, यहाँ पर कंफ्यूज ना हो आप, इसलिए मैं अलग अलग कर रहा हूँ, 300 डिवाइड बाय 12। अब क्या करेंगे हम कि इसका भाग दे देंगे, तो देखिए एक्स स्क्वायर इक्वल 12 से 300 आप कट करके देख लीजिए कितनी बार जाएगा, 25 बार चला जाएगा। कितनी बार चल जाएगा, 25 के बाद 25 बार चला जाएगा। तो x equal कितना आ जाएगा, एक्स स्क्वायर इक्वल 25 है, जब इसका रूट निकालेंगे तो x equal कितना आ जाएगा 5 निकल के आ जाएगा। x equal कितना निकल के आ जाएगा 5। हमें क्या पूछा है, इसके आधार की लंबाई, आधार हमने क्या माना था 3x, आधार 3x ही माना था, तो 3 इंटू एक्स जो है 5 इक्वल कितना आ जाएगा 15 मीटर, 15 सेंटीमीटर। देखिए कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा, कितना 15 सेंटीमीटर। ठीक है, तो इस तरीके से हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि X अपने माल को Y को 20% सस्ता और Z को 20% महंगा बेचता है, Z का माल Y के माल से कितना महंगा अथवा सस्ता है। ठीक है, इसे हम दो तीन तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। एक पहली बेसिक तरीका मैं आपको बता देता हूं। क्या करेंगे हम कि X अपने माल को Y को 20% सस्ता और Z को 20% महंगा बेचता है। X अपने माल को Y से 20% सस्ता और Z से कितना 20% महंगा बेचता है। मान लो Z इसे 100 रुपए में बेचता है तो X इसे कितने में बेचता है? X अपने माल को Z से 20% महंगा मतलब 120 में बेचेगा, 120 में बेचेगा। लेकिन Y से कितना बेचता है? 20% सस्ता बेचता है, मतलब Y का 80%, 20% सस्ता मतलब Y का 80% किसके बराबर है? 120 के बराबर है। ठीक है, तो यहां से Y आप कितना निकाल सकते हो? 120 इंटू 100 अपॉन 80, 80, 0 से 0 कैंसिल, 4 दूनी 8, 4 तिया 12, ये कट जाएगा 50 बार, तो ये हो जाएगा y equal 150 के। Y equal किसके बराबर हो जाएगा? 150 के। जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो उसने पूछा है Z का माल Y के माल से कितना महंगा है। अब Z, ये देखो Z का 100 है, Y का 50 है, मतलब Y का कितना है महंगा अथवा सस्ता है, तो 50 जो है सस्ता है Z का किससे? Y के माल से। यहाँ से हम परसेंट जो है निकाल सकते हैं। जैसे ये देखो 5 तिया 15, तो 100 100 अपॉन 3, तो 33.33% जो है आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा। दूसरी मेथड मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ये बहुत ही अच्छी और समय टाइम बचाने के लिए बहुत ही सूटेबल मेथड है। ठीक है, जिसे हम लोग रेशियो मेथड के नाम से जानते हैं। X अपने माल को Y से 20% सस्ता बेचता है। पहले तो आपको पता होना चाहिए 20% को हम क्या लिख सकते हैं? 20/100 लिख सकते हैं। 20/100 परसेंट को क्या लिखते हैं हम? परसेंटेज को हम लोग क्या लिखते हैं? 1/100 लिखते हैं। तो 20% को हम क्या लिखेंगे? 20/100, इसे काट देंगे तो ये कट जाएगा 20 5 100, मतलब 1/5 लिख सकते हैं। 20 को क्या लिख सकते हैं? 1/5। ठीक है, 20% को हम क्या लिख सकते हैं? 1/5। तो देखिए 20% Y, X अपने माल को Y से 20% सस्ता बेचता है, किससे? Y से। तो हम मान लेते हैं कि Y जो है 5 है, यहाँ पर देख लीजिए Y जो है कितना है? 5 है, तो X कितना हो जाएगा? 20% सस्ता मतलब 4 मान लेंगे। भाई यही तो करना पड़ेगा कि Y अगर 5 होगा तो X उससे सस्ता बेच रहा है मतलब 4 हो जाएगा। ठीक है, बात करते हैं Z से कि Z उससे 20% महंगा बेचता है। ठीक है, तो यहां पर इसको इस तरीके से हम नोट कर लेते हैं, Y एक्स, ठीक है। ये जब 5 में बेचेगा तो ये कितने में बेचेगा, 4 में बेचेगा। जेड की अगर बात करते हैं तो जेड 20% महंगा, मतलब ये 5 में बेचेगा तो ये 6 में बेचेगा, ठीक है। लेकिन हमें पता है कि x का तो बराबर होना चाहिए, x बराबर होनी चाहिए, यहाँ 6 है यहाँ 4 है, ये सही होगा क्या, नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे, इनको बराबर करने के लिए इसमें हम लोग 3 का गुना कर लेते हैं, इसमें 2 का गुना कर लेते हैं, इसमें भी 3 का, इसमें 2 का, 5 तिया 15, 4 तिया 12, 5 दूनी 10 और यहाँ पर हो जाएगा 6 दूनी 12। अब देखिए हमारा x तो बराबर हो गया, ठीक है। अब उसने पूछा है कि जेड का माल वाई के माल से कितना महंगा है। जेड का कौन सा था, ये नीचे वाला, वाई का कौन सा ये है, तो कितना महंगा है, 5, किसके रेस्पेक्ट में, 15 के रेस्पेक्ट में, इंटू 100, 5 तिया 15, तो वही आ गया 100/3 और ये कितना होता है 33.33, ठीक है। तो इसे दो मेथड से हम लोग कर सकते हैं, बेसिक से भी आपको मैंने बता दिया। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि 2004 में एक नई शर्ट की कीमत 250 रुपये थी, जबकि 205 में यह 400 रुपये हो गई। 2004 से 2005 के दौरान शर्ट की कीमत में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई, ये आपको बताना है। क्या हुआ, पहले मूल्य, कितना इजी क्वेश्चन है। पहले मूल्य कितना था 250 रुपये, अब मूल्य कितना हो गया 400 रुपये, कितना बढ़ गया भाई, 400 में से 250 को आप लोग माइनस कर लीजिए, 0 5, ये 150 रुपये। कितना बढ़ गया मूल्य, 150 रुपये, 150 रुपये। किससे बढ़ा मूल्य, 250 से। जिससे बढ़ता है उसी से परसेंटेज निकालते हैं। परसेंटेज पूछा ना आपसे, प्रतिशत, तो प्रतिशत क्या होता है, जितना मूल्य बढ़ा है और जिसके रेस्पेक्ट में उसने पूछा भी क्या है कि 2004 से 2005 के दौरान, कब से, 2004 से 2005, 2004 में क्या था 250 रुपये, तो 150 रुपये बढ़ा है किसके रेस्पेक्ट में, 250 रुपये के, और कितना हो जाएगा ये आपको बताना है। तो यहाँ से ये कट जाएगा, 25 से 100 कट जाएगा 4 बार, और 15 इंटू 4 कितना होता है 60, 15 चौक 60, 60% आपका ऑप्शन फर्स्ट जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। एक स्टेप का क्वेश्चन था, ये समझ लीजिए कि 15 सेकेंड 20 सेकेंड, इससे ज़्यादा तो समय इसमें नहीं लगना चाहिए, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रवि के स्टैंप संग्रह में 2/7 भारतीय स्टैंप है और शेष विदेशी स्टैंप है। भारतीय स्टैंप का विदेशी स्टैंप से अनुपात आपको बताना है, ठीक है। रवि के स्टैंप संग्रह में 2/7 भारतीय स्टैंप है। देखिए ये मैं आपको रेशियो मेथड आप लोग यहाँ समझ लीजिए, बहुत ही अच्छे से जो है इसे हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। रेशियो मेथड अगर आपने समझ लिया तो बहुत अच्छे से हम इसे सॉल्व कर सकते हैं, ओके।
यहाँ पर भी मैं दो मेथड आपको बता दूंगा। पहले हम लोग बेसिक मेथड देखेंगे। बेसिक मेथड क्या है कि भारतीय जो है, भारतीय स्टैम्प कितना है 2/7, विशेष विदेशी स्टैम्प। देखिए पहले तो हम मान लेते हैं कोई भी चीज़ हम एक मान लिया, कितना मान लिया, एक मान लिया। अब इसमें से 2/7 को हम माइनस कर देंगे क्योंकि ये तो भारतीय स्टैम्प है, बचे वाले विदेशी स्टैम्प है। अब इस बचे वाले को निकालने के लिए टोटल एक है, एक में से 2/7 हमने माइनस कर दिया, कितना हो जाएगा 7 एकम 7, 7 में से 2 गए तो ये हो जाएगा 5/7। कितना बचेगा 5/7। मतलब 5/7 कौन से स्टैम्प है, विदेशी स्टैम्प है। 2/7 कौन से स्टैम्प है, भारतीय स्टैम्प है। भारतीय स्टैम्प और विदेशी स्टैम्प का अनुपात आपको पूछा है, मतलब क्या होगा, देखो भारतीय स्टैम्प है 2/7 अपॉन विदेशी स्टैम्प है कितने 5/7। भाई इनका अनुपात ही पूछा है तो 7 से 7 तो कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा कितना 2/5, और 2/5 मतलब 2/2:5, यही तो आंसर होगा। तो ये हो जाएगा फर्स्ट वाला ऑप्शन 2:5। ठीक है, यहाँ से इसको सॉल्व कर सकते हैं। दूसरी मेथड हम आपको बताते हैं जिसमें आपको 2 सेकंड से ज़्यादा समय नहीं लगना है। क्या है कि रवि ने स्टैंप संग्रह में 2/7 भारतीय स्टैंप है। देखिए ये जो नीचे 7 लिखा हुआ है ना, ये समझ लीजिए कि टोटल स्टैंप है। ये 7 जो लिखा है 2/7 लिखा है, तो ये जो 7 लिखा हुआ है इसे हम मान लेते हैं टोटल। कितने स्टैंप है, टोटल स्टैंप कितने हैं 7। ठीक है, जिसमें से 2/7 भारतीय स्टैंप मतलब भारतीय वाले, इंडियन वाले मान लेते हैं। इंडियन वाले कितने हैं 2, ये ऊपर वाला 2 जो है वही तो है 2 इंडियन। बचे कितने 7 में से ब्रिटिश फॉरेन के लिए 7 में से टोटल 7 है, 2 इंडियन वाले हैं, तो बचे कितने 5, 5 ही बचेंगे। अब इनका अनुपात पूछा है तो 2:5 कर देना है, बस यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, 2 सेकंड का भी क्वेश्चन से ज़्यादा समय जो है यहाँ पर नहीं लगना है, बहुत ही आसान तरीके से हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हम माइनस के 1/5 को किस संख्या से गुना करें जिससे कि गुणनफल 9/5 हो जाए। देखिए सबसे पहले तो आपकी संख्या क्या है, माइनस के 1/5, इसका मतलब हमें 9/25 लाना है, प्लस वाली संख्या लाना है, प्लस वाली लाना है। तो प्लस वाली संख्या कब आएगी, जब माइनस का माइनस से गुना होगा। तो प्लस वाली संख्या ये वाला तो ऑप्शन हो नहीं सकता क्योंकि इसके पास माइनस नहीं है, हमें एक माइनस चाहिए, इसके पास माइनस नहीं है, ये ऑप्शन नहीं होगा। हमारे पास 2 माइनस अब मिल गए, एक सेकेंड वाले में और थर्ड वाले में। लेकिन नीचे क्या चाहिए, 25 चाहिए, और 25 कब आएगा, जब 5 का नीचे 5 का गुना होगा, मतलब नीचे यहाँ पर तो 5 चाहिए ही चाहिए। 25 कब आएगा, जब नीचे 5 का गुना होगा। अब देखिए कौन से ऑप्शन में, ये थर्ड वाले में, यहीं से आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्या हो जाएगा, -9 का -1 में गुना होगा 9 होगा, और 5 का 5 से गुना होगा कितना हो जाएगा, 25 हो जाएगा। और यही तो हमें चाहिए था, 9/25 यही तो हमें चाहिए था। तो थर्ड ऑप्शन जो है आपका इसमें राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति एक वस्तु को 550 रुपए में बेचता है जिससे वह क्रय मूल्य का 1/10 लाभ कमाता है, इसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। यहाँ क्वेश्चन जो है कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है। इस 550 का यहाँ कोई मतलब ही नहीं है। हमें पूछा क्या है, 1/10 लाभ कमाता है, लाभ का प्रतिशत ज्ञात करना है। अब मेरे दोस्त 1/10 1/10 का परसेंटेज में अगर हम चेंज करेंगे, 1/10 लाभ है, इसको जब परसेंट में चेंज करेंगे तो परसेंट में चेंज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, 100 का गुना करते हैं। 100 का क्या करते हैं, गुना करते हैं। इस परसेंट का मतलब मैंने आपको बता दिया कि 1/100 होता है। क्या होता है, 1/100 होता है। कि जब हमें इस परसेंट को लाना होगा तो हम क्या करेंगे, 100 का गुना करेंगे, 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा, मतलब ये क्या हो गया, 10% हमने परसेंट लगा दिया। इस 100 का गुना करने का मतलब हमने क्या कर दिया, परसेंट को ऐड कर दिया। देखिए 10%, ये देखिए समझ आया। देखिए एक छोटी सी बात है कि जब भी आप 10% की बात आए, ऐसे आपने अगर 10% लिखा है तो इसको आप क्या लिखोगे, इसको क्या लिखोगे आप, 1/10 लिखोगे। ये तो आपको याद ही होना चाहिए और यही तो लिखा हुआ है इसने 1/10, ये तो डायरेक्ट आपको याद होना चाहिए और वही यहाँ पर करना था। एक सेकेंड का बस क्वेश्चन को देखते से ही आंसर आ जाता 10%। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि यहाँ पर जो है हमारे क्वेश्चन जो है 10 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट सीरीज में भी हम 10 क्वेश्चन देखने वाले हैं। देखिए एक पेपर में करीबन 30 से 35 के बीच में जो है क्वेश्चन, यहाँ 40 के बीच में जो है क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए। ठीक है, तो इसको सॉल्व करने में टाइम ज़्यादा हो जाता है, फिर बोरिंग सा लगता है, इसलिए छोटे छोटे वीडियो में बना रहा हूँ। 10-10 क्वेश्चन के जो है वीडियो मैं यहाँ बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ दिल से लाइक कीजिएगा और आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। देखिए यहाँ मैथ्स की सीरीज़ तो चल ही रही है, इसके साथ साथ जीके जीएस की सीरीज़ भी हम लोग यहाँ पर चला रहे हैं, जिसमें हम लोग जीके जीएस में जो करंट के क्वेश्चन पूछे गए थे वो करंट से रिलेटेड करके हम लोग आपको बताएंगे। बाकी जो स्टैटिक जीके हैं वो तो पोर्शन आपको वहां पर कवर हो ही जाएगा। ठीक है, तो वो वीडियो भी देखिए, प्लेलिस्ट में आपको सारे जीके जीएस के वीडियो मिल जाएंगे, पर डे आपको मिलेगा। मैथ्स की क्लास हाँ हो सकती है पर डे लगे, कंफर्म नहीं, पर फिर भी आपके पर डे क्वेश्चन हम लोग अपलोड करने की कोशिश करेंगे। फिर मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही मज़ेदार क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।